हाई स्टुडेंट्स वेलकम बैक टू फर्स्ट कोड यूटीव चैनल आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सब्यटे भी हारर 12 और्ड में पूछे गए सॉफ्टवेर इंजिनिरिंग के MCQ और सब्यक्टीव कॉष्ट्टन तो आएए स्टार्ट करते सबसे पढले हम लोग MCQ से first question आपका पूछा गया है which model is called metamodal, metamodal किसे कहा जाता है तो हमने spiral model में पढ़ाता है कि इस spiral model को metamodal कहा जाता है क्यों क्योंकि ये different life cycle model को एक साथ combine करता है जैसे अगर हम कहें तो ये waterfall life cycle model जो step wise होता है उसको follow करता है अगर spiral model के आप look को देखें तो आप देखेंगे कि एक prototype build करता है जिसे iterative waterfall के concept को follow करता है तो इसलिए spiral model को क्या कहा जाता था, student metamodal कहा जाता था second day आपका SRS document should be, SRS document आपका होना चाहिए SRS document कैसा होना चाहिए, concise, बिल्कुल SRS document हमारा concise होना चाहिए, clear होना चाहिए structured, यस हमारा SRS document, software requirement specification, document structured होना चाहिए हमने SRS document पे एक separate lecture बनाया हुआ है, software engineering की playlist को आई होप, आप सारे लोग देख लिए होंगे कल आप लोग की एक jam है, तो आप लोग अभी PYQs देखिए, जितने भी PYQs आपको 7-8 year के provide किये जाएंगे अभी, ठीक है, लगतार सारे वीडियोज अप्लोड हैंगे अभी, कौन-कौन से है, 2012, 14, 16, 17, 18, 19, 20, इतने सारे previous year questions आपको provide किये जाएंगे वीडियो, PDF देखिए, यह जो question है न, इसका PDF आपको description में मिल जाएगा, तो आप PDF चाहिए तो download कर ले, ऐसे discuss तो करवाई दे रहे, और जो हमने MCQs आपको provide किया है, एक वीडियो में, लगभग 100-120 MCQs था, software engineering का वो एकदम भी भी आई है, ठीक है, उसे आपको पढ़के ही जाना है, और आप लोग तो playlist देखी लिए होगे, आगे हम लोग देखते हैं, third question, maximum effort is applied in which phase, पूछ रहा है, maximum effort जो applied किया जाता है, वो किस phase में applied किया जाता है, तो देखिए, हम लोगों ने पढ़ा था, software development life cycle, उसमें सारे phases को हमने देखा था, सारे phases का क्या work होता है, इसमें first option दिया है, design, coding, testing and maintenance, तो देखिए, यहाँ पर यह दो option हो सकता है, design भी हो सकता है, maintenance भी हो सकता है, लेकिन यह depend करता है, यहाँ पर यह क्या पूछ रहा है, maximum effort is applied in which phase, यानि यह पूरे software development life cycle के बात कर रहा है, हमने पढ़ा था, कि जो feasibility study से, testing phase तक, इसे development का part कहा जाता है, है कि सबसे ज़्यादा effort किसमें applied होता है, तो आप design phase को consider कर सकते हैं, लेकिन अगर पूरे software development life cycle की बात की जाए, तो हमने देखा था कि maintenance phase जो होता है, वो सबसे ज़्यादा time consider करता है, सबसे ज़्यादा effort उसी में applied होता है, अगर हम development part और maintenance part को ratio में divide करें, तो हमने देखा था कि 4 x 6 के ratio में हम लोग कर सकते थे इसे और इसे define भी किया गया था ऐसे, fourth question है आपका the full form of SPMP, तो software project management में हमने देखा SPMP का full form क्या होता है, plan होता है software project management plan, light cut गया है तो आपको कोई problem नहीं होनी चाहिए, वीडियो अगर नहीं भी आ रहा है मेरा, तो कोई problem नहीं है, आज हमें MCQ क क्यूंको हमें आज end करके ही दम लेना है, नेक्सट है, an analyst need to remove during requirement analysis, जो requirement analysis कौन करते हैं, system analyst perform करते हैं, sorry requirement analysis कौन से करते हैं, जो हमारे organization की team होती है, वो requirement analysis को perform करती है, तो analyst उसके बाद उसमें क्या-क्या चीज को remove करते हैं, requirement analysis से जो भी requirement gather होगे आए, अगर उसमें anomalies है किसी प बानता है तो उसे दूर करते हैं इनकंप्लीटनेस अगर इनकंप्लीटनेस की कहीं बात है उसे दूर करते हैं यानि इसका ऑप्शन हो जाएगा ओल आप दा एवर नेक्स्ट है आपका का Summersём को बात है जो आपका है जो मैं यहां हो जाएगा आपका none of these okay I don't know यह work क्यों नहीं कर रहा चली इसका option होगा आपका none of these क्यों none of these होगा क्यों देखिए हमने पढ़ा था जो project size estimation होता है उसमें हम लोग क्या consider करते थे आपको project का size को consider करना है ना तो size के लिए हम लोग क्या करेंगे इंची टेप लेके नापेंगे तो नहीं है ना skill लेके नापेंगे तो हम लोग वहाँ पर क्या करते थे kilo lines of code में major करते थे यानि आप LOC में major कर सकते हैं के LOC दोनो एक ही बात है ठीक है या आप function point से major कर सकते थे यही दो concept था लेकिन यहाँ पर cost schedule time ऐसा कोई size को major करने के लिए कोई concept नहीं है तो यहाँ पर आपका option हो जाएगा क्या none of these next है आपका software mistake during coding is non as coding के समय जो हमसे software mistake होता है उसे हम क्या कहते हैं failures नहीं defects नहीं bugs नहीं errors जो हम लोग mistake करते हैं student coding के समय उसे क्या बोला जाता है errors बोला जाता है bugs क्या होता है bugs वो होता है जो किसी तरह का unbehavioral हमें concept मिलता है हमें output मिलता है उसे हम लोग bugs काते हैं यानि bugs का मतलब है कि हमारा program successfully execute हो रहा execution time कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमें expected output नहीं मिल रहा है उसे bugs कहा जाता है errors का जाता है mistake को जो हम typing करते ही mistake करते है coding करते ही ल् Как यंवी मिश्टेक करते है defect software Product में हमारा कुछ अगर defect होता है तो उसे defect कहा जाता है failures अगर हमारा software कहीं पर fail हो जाता है कोई उसके set of defined task को perform नहीं कर पाता है तो उसे failure कह जाता है ठीक है तो यह चारो के अपने अपने definition है चारो को आपको याद रखना है MCQ यह चारो पर पूछे जा सकते हैं जैसे अभी errors पर पूछा गया है next आपका है student static analysis tools often use जो static analysis tools होते हैं वो किसका यूज़ करते हैं यहां पर चार्ट नहीं गैंट चार्ट नहीं तो यहां पर नन आफ दीज आपका हो जाएगा static analysis tool यहां पर नन आफ दीज होना चाहिए ऐसे आप इसे एक बार Google कर लिजे और जिन्हें इसका आउंसर मिल जाए वो comment box में comment करते मैं इसके आउंसर को पिन कर दूंगा ठीक है नेक्स्ट विच अमंग दीज इज डिबगई अपरोच जो डिबगई का अपरोच होता है निमनेए लिकित में से कौन सा है back tracking यस back tracking इसे डिबगई अपरोच बूट फोर्स भी एक debugging अप्रोच है, program slicing भी एक debugging अप्रोच है, तो यहां पर हो जाएगा आपका all of the ever, next है आपका test suitage, जो test suit define क्या जाता है, वो क्या होता है, वो होता है, combination of test cases, set of inputs, set of outputs, नहीं नहीं, इसमें हो जाएगा test cases, next है क्या, testing the software is basically, किसे software को test करना क्या है, verification, yes, validation, yes, तो जाएगा both A and B, verification और validation दोनों अलग-अलग बाते हैं, verification क्या होता है, हम verify करते हैं, किसके against set of requirements क्या है, हम input देते हैं, और output को चेक करते हैं, क्या, हमारा software, requirement के अनुसार, जैसा हमारा expected output था, वो हमें provide कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो हुआ verification, validation क्या हुआ हुआ, हम यह च जो को consider करते हैं, validation में, ठीक है, next step, which among these is a type of maintenance, इनमें से कौन सा maintenance का type है, software maintenance हमने एक separate lecture में discuss किया हुआ, उसमे हमने तीन types of maintenance, three types of maintenance देखे थे, corrective, perfective, adaptive, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा आपका all of the above, next step, इनमें से अच्छा, next step, the full form of DFD, DFD का full form क्या होता है, data flow diagram, हम सारे को प हमने different types पढ़ेते, coupling और cohesion एक separate lecture में, उसमें हमने देखा था, कि functional cohesion क्या होता है, highest cohesion होता है, next step, black box testing is also called, black box testing को कहा जाता है, functional testing, maybe structural testing, नहीं, both A and B, none of the, यहाँ पे functional testing होगा, हमने testing, उसके types, दो-तीन lecture में discuss कर रहे हैं, उसमें हमने एक hierarchy देखा था, उस hierarchy को आपको याद testing और non-functional testing, यानि black box testing के कुछ part functional testing है, इसलिए हम लोग functional testing में, टिक मारेंगे, next है, alpha testing is a type of, बिल्कुल यह system testing का type है, हम सारे लोग को पता है, next है, unit testing is done with the help of, unit testing किया जाता है, किसके help से, driver module, stop module, both hand भी, none of these, unit testing is done with the help of, यहाँ पे driver module, stop module, दोनों हो जाएगा, दोनों होता का आकर driver module, stop module क्या होता है, driver का use, तब किया जाता है, जब हमें क्या करना हो, हमें किसी lower module को test करना हो, ठीक है, और हमारा upper module, जो हमारा upper module है, वो अभी fully, या अभी implement नहीं वाया, जब deadly implemented है, ठीक है, stub module क्या होता, किसी अपर मोड्यूल को हमें टेस्ट करना है लेकिन जो हमारा लोर मोड्यूल है वो अभी पार्सियल इंप्लिमेंटेड है यह होता है ट्राइवर तो यूनिट टेस्टिंग करने के लिए हम दोनों का हेल्प लेते हैं कि नेक्स्ट है आपका क्या कोगुमोज डेवलप रख तो बैरी बोहम के द्वारा विडवलोफ के द्वारा यह डेवलप किया गया था एर्ट्रिब्युट आफ सौफ्ट प्रोडक्ट त्सौफ्ट्रियर प्रड़क्ट का अच्रिब्यूट क्या होते हैं efficiency yes maintainability usability यहां हो जाएगा आपका all of the above ठीक है next है evolutionary model is called evolutionary model को incremental कहा जाता है yes decremental no minimal none of the यहां पर आपका option हो जाएगा incremental next है क्या evolutionary अच्छ यह यही है next आपका आगे अब group भी देखें यह old question है ठीक है अब आपका जो syllabus का pattern है इस पर आधारित नहीं और आपके syllabus में कई सारे concept भी चेंज हुए हैं जो कि छट गया है तो में भी इसमें कुछ ऐसे questions हो सकते हैं जो कि अब आपसे नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि इसका जो syllabus था 2016 के पहले वो अलग syllabus था 2016 से syllabus चेंज हुआ है और फिर 2021 से भी syllabus चेंज हुआ है तो आप लोग 2016 और 21 के बीच में हैं ठीक है तो आप लोगों को तरीके से लिख सकते हैं क्यों spiral model को मेटा मोडल कहा जाता है आप बता सकते हैं कि spiral model waterfall model के अप्रोच को फॉलो करता है उसके जो लूप होते हैं वो इट्रेटिव को फॉलो करते हैं तो आप इस तरीके से इसे डिफाइन कर सकते हैं नेक्स्ट है briefly explain requirement gathering and analysis हमने requirement gathering and analysis पर एक separate lecture बनाया था लंबा lecture था और हमने वहाँ पर आपको बार बार कहा था कि यह बहुत VVI topic है और यह वाकई में बहुत VVI topic है requirement gathering या requirement elicitation जो techniques होते हैं वो भी आपसे पूछी जाते हैं long type में ठीक है तो यह आपको एकदम note कर लेना है कि यह भी भी यह यह आपको पढ़के ही जाना है requirement gathering और elicitation नेक्स्ट है explain coupling what are various types of coupling हमने coupling और cohesion और उसके types को एक separate lecture में discuss किया है आप आराम से लिख सकते हैं next what do you understand by code review code review क्या होता है code review या code inspection जो होता है दोनों एक ही चीज़े आप अराम से यहाँ पे explain कर सकते हैं next what is testing testing आपको लिखना है क्या होता है और verification और validation के बीच में आपको क्या करना है differentiate करना है next what are the essential activities of project planning जब आप project planning करते हैं किसी भी project को तो कौन-कौन से set of activities को perform करते हैं वो आपको यहाँ पे mention करना है next है आपका group C long type आ गया यह 8 marks का question है अब आपसे 8 marks के question नहीं पूछे जाते है अब आपका syllabus change है आपसे 4 marks और 6 marks के question पूछे जाएंगे what do you understand by project estimation techniques यहाँ पे आपको different project estimation जो techniques होते हैं software engineering में उसे mention करना है और constructive cost model को यहाँ पे explain करने के लिए कहा गया है तो आपसे अगर 6 marks में ऐसा question पूछे जाए तो project estimation techniques को आप explain करते हैं और कोकोमा में आप basic कोकोमो को सिर्फ explain करें तो आपको full marks मिल जाएंगे ठीक है और अगर only कोकोमो पूछा जाए तो आपको basic intermediate और जो high होते हैं तीनों को आपको explain करना है ठीक है नेक्स्ट है explain debugging debugging क्या होता है explain various debugging techniques और जो various debugging techniques होते हैं आप उसे explain कर दें नेक्स्ट है briefly explain black box testing हमने black box white box और gray box testing तीनों को explain किया black box क्या होता है ब्लैक है box black है हमने figure के साथ आपको visualize करवाय था तो यह internal part में नहीं जाएगा यह क्या करेगा उपर उपर चेक करेगा तो अब क्या होता है आप लोग black box testing वाले lecture में जाके देख सकते हैं what are the good and bad characteristics of SRS document VVI, V यह बहुत VVI है SRS आपको पढ़के ही जाना है किसी भी हालत में SRS आपको पढ़के ही जाना है SRS document पे बहुत question पूछे जाते हैं software requirement specification हमने separate lecture बनाया है good characteristics और bad characteristics आप लिख सकते हैं software requirement specification के format को भी हमने बना रखा है जो कि exam में आप से पूछा जा सकता है तो उसे भी आप लोग PDF दे दिया है आज रात में मैंने सारे PDF आपको दे दिया थे आप PDF खोल के सीधा पढ़ते वे जाएं सेंटर पर जाएं PDF पढ़ते वे जाएं जब तक exam hall में नहीं घुच जाएं तब तक आपको पढ़ते रहना exam में जाके सारा लिख देना है और उधर से आके दिमाग से सार लोग अभी याद कर रहे हैं कल आपका exam है तो आपको देखे करना क्या है आपको पूरे एक-एक Line को नहीं याद रखना है ठीक है और एक-एक line को कोई याद नहीं कर सकता है हमें भी याद नहीं होता है किसी को नहीं होता है हम एक terms याद रखने है अब waterfall model हम पढ़ रहे है waterfall model के जो steps है, जो phases है, हम सिर्फ उसको याद रखेंगे, seven जो steps है, उसके बाद हम exam hall में जाएंगे, तो हमसे अपने आप लिखा जाएगा, क्यों लिखा जाएगा, क्योंकि हमने lecture देखा हुआ है, बाते हमारे दिमाग में है, हमने पढ़ा हुआ है, हमारे दिमाग में line है, हम जब उसे लिखेंगे, तो अपने आप वो मेरे सब्दों में express हो जाएगा, और question में लिखा जा रहता है, कि write in your own words, हमें किताबी भासा नहीं लिखनी है, ठीक है, तो ऐसा नहों कि आप पूरा एकदम, एक एक line याद करके जा रहा है, आपको सिर्फ क्या समझना है, आपको concept समझना है, कैसे work करता है, क्यों spiral model, meta model है, iterative का मतलब क्या हुआ, कैसे prototype develop हो रहा है, और बार बर वो iterate हो रहा है, बस इन सभी बातों को आपको समझना है, coupling क्या होता है, cohesion क्या होता है, यह सब समझना है, next step briefly यह हो गया, describe coding standards and guidelines, यह देखिए हमने separate lecture एक बनाया था, और यह आ variable के naming क्या होने चाहिए, यह different types के थे और कुछ guidelines हमने देखे थे, write short notes on, short notes इस पे लिखने data dictionary जो होते है, software engineering में, उसके बारे में आपको लिखना unit testing, आप लोग लिख सकते system maintenance, यहाँ पे देखिए, software maintenance आपके syllabus में दिया, well लेकिन system maintenance को दिकत नहीं है, आपका एक subject है system maintenance, तो system maintenance के बारे में, तो आप लिखी सकते system को maintain करना, उसके different parts को आप लोग explain कर सकते हैं, software engineering के principle को आप लोग explain करते हैं, यहाँ पर software engineering का principle क्या होता है, आप लोग इसमें लिख दे कि software engineering में हमें requirement मिलता है, input में हम उसे क्या करते है, process करते है, उस requirement को, और हम SRH document बनाते है, उसे develop करते test करते हैं, और last में हमें, expected क्या होता है, एक high quality software product expected होता है, तो आप इसे एक बार google कर ले, software engineering principle को, और आपका ये 2012 odd का, जो question था, student, यहाँ पर ये end हो गया, और हमने देख लिया, MCQ जो total आया थे, MCQ हमने बना लिया, हमने जो subjective part आया, subjective part को भी discuss कर लिया, इसके बाद हम लोग next video में discuss करेंगे, 2014 odd के जो question पूछे गया थे, software engineering के, वो भी आपका old syllabus का ही है, लेकिन हम लोग discuss कर लेंगे, क्योंकि देखिए, MCQ होता है, जो आपका multiple choice question होता है, वो इधर उधर ही घूमता रहता है, कोई नया create नहीं करता है, ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने next lecture में thanks for watching